अब देखिए यहाँ पर हमारे पास सॉलिड, लिक्विड और गैस का एक डायग्राम बना हुआ है, जिस डायग्राम से हम इजीली देख सकते हैं कि जो भी सॉलिड स्ट्रक्चर होती है उनके बीच में कितना क्लोज पैकिंग हमें दिखाई दे रही है, है ना। तो सॉलिड बहुत ही क्लोजली पैक्ड होते हैं, इंटरमॉलिक्यूलर डिस्टेंस उनके बीच में बहुत ही कम होती है। इसको आप कंप्रेस कर पाना या इसको फ्लो कराने की टेंडेंसी रखना बहुत ही पॉसिबल ही नहीं है कि ऐसा हो पाए। तो एक तो हमने यहाँ पर देख लिया। लिक्विड के केस में हम देखते हैं। अच्छा, एक और चीज़ मैं डिस्कस कर लूँ, अगर मैं दो फोर्स की बात करूँ, force of attraction and force of repulsion, तो इसके केस में फोर्स ऑफ अट्रैक्शन बहुत बहुत ज़्यादा होता है फोर्स ऑफ रिपल्सन से। यहाँ पर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन और force of repulsion almost equal होते हैं, ठीक है। और यहाँ पर गैस के केस में फोर्स ऑफ अट्रैक्शन और फोर्स ऑफ रिपल्सन के बीच में अगर आप देखेंगे तो फोर्स ऑफ रिपल्सन कहीं ज़्यादा होता है फोर्स ऑफ रिपल्सन से, ठीक है। तो ये कंडीशन यहाँ की हो गई। अब आगे देखिए, ये तीनों जो स्टेट होती हैं तीनों इंटर कन्वर्टेबल होती हैं, है ना। हम सॉलिड से लिक्विड बना सकते हैं, इस मेथड को हम लोग क्या बोलेंगे, फ्यूज़न बोलेंगे। हम लिक्विड से गैस बना सकते हैं, इसको हम लोग बोलेंगे वेपराइजेशन। हम गैस से सॉलिड फिर से बना सकते हैं, इसे हम बोलेंगे डिपोजिशन। ऑपोजिट चलेंगे, हम लिक्विड से सॉलिड बनाना चाह रहे हैं, इसे हम सॉलिडिफिकेशन या फिर इसी को हम लोग फ्रीजिंग भी बोल सकते हैं, ठीक है। उसके बाद हम सॉलिड से गैस बनाना चाह रहे हैं, इस प्रोसेस को बोलेंगे सब्लिमेशन। और गैस से अगर हम लिक्विड बनाना चाहेंगे इसको बोलेंगे कंडेंसेशन। देखो बेटा होता क्या है, जब भी हम सॉलिड से गैस बनाना चाहते हैं तो सॉलिड सबसे पहले लिक्विड में कन्वर्ट होता है और लिक्विड में कन्वर्ट होने के बाद फिर वो जा कर के गैस में कन्वर्ट होता है। लेकिन ऐसे कुछ सब्सटेंस हैं जैसे कि कैम्फर हो गया, जैसे कि नेफ्थलीन हो गया, ये क्या करते हैं, ये सॉलिड से डायरेक्टली गैस में कन्वर्ट हो जाते हैं और इस प्रोसेस का नाम हमने क्या रखा है, सब्लिमेशन रखा है, ठीक है। चलिए, तो बेसिक बात थी, शायद आपको समझ में आ गई होगी। अब देखिए हम लोगों ने, देखिए एक बहुत ही बेसिक दिमाग में बात रखिए, अगर आपको जैसे केमिस्ट्री स्टार्ट करनी है पढ़ना, आप बिल्कुल बेसिक से स्टार्ट करिए, आंख बंद करिए, एक जगह बैठिए, फिर अपने चारों तरफ देखना स्टार्ट करिए। देखना स्टार्ट करिए, कैसे देखेंगे आप, हम जिन चीज़ों से सराउंडेड हैं उन हर चीज़ में एक चीज़ कॉमन मिल रही है कि वो सब के सब के पास अपना खुद का कुछ ना कुछ मास है और जितने भी हम चीज़ें देख पा रहे हैं वो स्पेस ऑक्यूपाई करती हैं। यानी कि सबके पास अपना मास है, स्पेस ऑक्यूपाई कर रहे हैं, यानी कि हम मैटर से सराउंडेड हैं, हम चारों तरफ मैटर से घिरे हुए हैं, ठीक है। फिर बात आती है मैटर को कैसे क्लासीफाई किया जाए, तो मैटर को हमने दो बेस यहाँ पे क्लासीफाई किया है, एक है फिजिकल बेसिस पे, एक है केमिकल बेसिस पे। फिजिकल बेसिस पे जो हमारा क्लासिफिकेशन हुआ है, हम इसलिए उसमें देख सकते हैं कि उसमें states of matter, five states of matter आ गए। तीन तो वो होते हैं जो रूम टेम्परेचर पर एग्जिस्ट करते हैं, सॉलिड, लिक्विड एंड गैस। दो और होते हैं, एक उसमें से एक्सट्रीमली हाई टेम्परेचर पे, एक एक्सट्रीमली लो टेम्परेचर पर एग्जिस्ट करता है। एक्सट्रीमली हाई टेम्परेचर वाला प्लाज्मा हो गया, एक्सट्रीमली लो टेम्परेचर वाला हो गया हमारा बोस आइंस्टाइन कंडेंसेट, ठीक है। फिर आ गया केमिकल बिहेवियर पे।
इतना सवाल बिल्कुल सीक्वेंस में आपके दिमाग में बैठा रहना चाहिए कि हम कैसे इसको डील कर रहे हैं। अब आते हैं प्लाज्मा पर। देखो बेटा, प्लाज्मा क्या होती है? प्लाज्मा एक ऐसी स्टेट है जो कि बनी होती है super energetic and super excited particle से मिलकर के बनती है। अब जाहिर सी बात है, अगर ये सुपर एक्साइटेड है, सुपर एनर्जेटिक है, तो ये सुपर एनर्जी का सोर्स क्या है? आखिर है तो एनर्जी का सोर्स टेम्परेचर ही ना, यानी कि ये स्टेट हाई टेम्परेचर पर मिलेगी। अब होता क्या है, अगर हम किसी हाई टेम्परेचर पे किसी गैस को रख दें, एक्सट्रीमली हाई टेम्परेचर पे रख दें, तो वो गैस आयनाइज हो जाती है। तो एक्चुअल में प्लाज्मा के अंदर जो आपको मिलेगा आयनाइज्ड फॉर्म में गैसेज मिलेंगी। ठीक है, कहाँ देखने को मिलेगा ऐसा? आप देख रहे हैं सन या फिर स्टार्स देख रहे हैं, वो ग्लो करते हैं, तो इसके पीछे का जो रीज़न है वहाँ पर प्लाज्मा का पाया जाना होता है। ठीक है, दूसरी बात, ये प्लाज्मा टेम्परेचर पर, एनर्जी पर ये डिपेंड करती है और इसका जो ग्लो होता है, जो साइन होता है, वो भी कलर या जो हो सकता है वो भी अलग-अलग होता है, डिपेंड्स ऑन टेम्परेचर। ठीक है, और यहाँ पर वही सारी बातें लिखी हैं। These particles are in the form of ionized gas. The fluorescent tube and neon gas tube consist of plasma. Inside a neon gas sign bulb there is a neon gas and inside a fluorescent tube there is a helium gas और सम अदर गैसेस। जो भी फ्लोरेसेंट आपको ट्यूब दिखे, यानी कि उसके अंदर क्या भरा हुआ है, हीलियम भरा हुआ है। आगे the gas gets ionized, that is gets charged when electrical energy flows through the it. Its charging up creates a plasma glowing inside the tube or bulb. आगे लिखा है the plasma glows with a special colour depending on the nature of gas. The sun and the stars glow because of presence of plasma in them. The plasma is created in the stars because of very high temperature. तो प्लाज्मा हमें कहाँ देखने को मिलेगी? जब हम किसी गैस को बहुत हाई टेम्परेचर पर ले जाने में सक्षम हो पाएँ तो हमें वहाँ पर वो गैस आयनाइज्ड फॉर्म में मिलेगी और यही एक प्लाज्मा स्टेट के फॉर्मेशन का पहला स्टेप होगा। ठीक है, प्लाज्मा के बारे में सबको एक रफ आइडिया हो गया। आगे बढ़ते हैं हम लोग। अगला हमारे पास है बोस आइंस्टाइन कंडेंसेट। नाम से ही पता चल रहा है कि यहाँ पर दो साइंटिस्ट का कंट्रीब्यूशन था, एक थे बोस और एक थे आइंस्टाइन। तो 1920, in 1920 Indian physicist Satyendra Nath Bose had done some calculations for a fifth state of matter और उसी कैलकुलेशन के बिहाफ पे building on his calculation Albert Einstein predicted a new state of matter, the Bose Einstein condensate. Okay, तो 2001 में कुछ साइंटिस्ट थे, इन साइंटिस्ट ने इसके बारे में और ज़्यादा अच्छा रिसर्च किया और इन्होंने इसको बनाने में हासिल, इसको बनाने में सफलता हासिल की और इस वजह से उनको नोबेल प्राइज भी मिला। The Bose Einstein condensate is formed by cooling a gas of extremely low density and about 100,000 the density of normal air to super low temperature.
तो मैंने अभी आपको क्या सिखाया कि हमारे आसपास जो सराउंडिंग टेम्परेचर है, वो जो एम्बिएंट टेम्परेचर है, वो ऐसा टेम्परेचर है जिस पे हम रह सकते हैं, ठीक है, एक रूम टेम्परेचर। तो रूम टेम्परेचर पर तीन ही स्टेट एग्जिस्ट करती हैं, सॉलिड हो गया, लिक्विड हो गया और गैस हो गया। लेकिन अगर हम बात करें एक्सट्रीमली हाई टेम्परेचर और एक्सट्रीमली लो टेम्परेचर पे, तो वहाँ पर दो और स्टेट हमें मिल सकती हैं, एक है प्लाज्मा और दूसरा है बोस आइंस्टाइन कंडेंसेट, ठीक है। दोनों आपको थोड़ा क्लियर हो गया होगा। आगे हम लोग बढ़ते हैं। अब सवाल आता है कि ठीक है, आपने बोला मैटर क्या है, आपने समझा दिया, मैटर की डेफिनेशन बता दी, मैटर का क्लासिफिकेशन बता दिया, मैटर की स्टेट्स बता दी। मेरे मन में एक क्वेश्चन उठ गया, ये मैटर किस चीज़ से मिलकर बना होता होगा? गुड, अब यहाँ से आगे की कहानी स्टार्ट होगी कि मैटर किस चीज़ से मिलकर बना हुआ है। तो सबसे पहले हमारे जो यहाँ पर कुछ लिखा है ग्रीक फिलोसफर और साथ में इंडियन फिलोसफर भी एक समय इस पे काम कर रहे थे। तो एक इंडियन फिलोसफर थे, कनद ऋषि नाम था उनका, ठीक है। उन्होंने सबसे पहले परमाणु नाम के शब्द का प्रयोग किया, है ना, सबसे पहले उन्होंने इस्तेमाल किया। उसके बाद फिर इंडियन फिलोसफर और ग्रीक फिलोसफर ने मिल करके परमाणु और एटम के बारे में कुछ डिस्कस किया। उन्हीं में से ग्रीक फिलोसफर थे डेमोक्राइटस। इन्होंने हमें बताया कि एटम को एटम क्यों कहते हैं। इन्होंने नाम एटम रखा और एटम के रखने के पीछे की बात बताई। उन्होंने बोला एटम को हम लोग इसलिए लिखते हैं एटम मतलब एटोमियो, एटोमियो मतलब अनकटेबल, जिसे फर्दर कट ना किया जा सके, अन नॉन डिविजिबल, जिसे फर्दर डिवाइड ना किया जा सके। अच्छा सोचो बेटा, ऐसी कौन सी चीज़ है जिसे दोबारा तोड़ नहीं सकते हैं? इसका मतलब तो वो सबसे छोटी चीज़ होगी, तभी तो उसे दोबारा तोड़ नहीं सकते हैं। इसका मतलब ये हुआ कि अगर हम किसी मैटर को ब्रेक करते जाएं, ब्रेक करते जाएं, ब्रेक करते जाएं, तो एक ऐसी स्टेट आएगी जब वो मैटर अपने सबसे स्मॉलेस्ट स्टेट में पहुंच चुका होगा, उसका फर्दर डिवीजन पॉसिबल नहीं होगा, और यही जो आपके हाथ में स्टेट लगी है यही क्या कहलाएगी, ये एटम कहलाएगी, ठीक है। तो यहाँ पर ये डेमोक्राइटस सबका ये इनकी फ़ोटो है, ठीक है, आप इनको प्रणाम कर सकते हैं। अब उसके बाद फिर हम लोग बढ़ते हैं। अब सवाल ये है कि एटम के बारे में सबसे पहले किस साइंटिस्ट ने थियरी दी, कुछ एटम के बारे में कॉन्सेप्ट्स बनाए, थियरी दी या कुछ पोस्टुलेट्स। अब यहाँ पर हमने लिखे हैं Daltons Atomic Theory के कुछ पोस्टुलेट्स लिखे हुए हैं। पहला यहाँ पर इन्होंने बोला कि matter is consist of small particles which is indivisible called atom. पहला पॉइंट उन्होंने बोला कि मैटर बहुत छोटे-छोटे पार्टिकल से मिलकर बने होते हैं जिसे फर्दर डिवाइड नहीं किया जा सकता और इन्हें हम एटम के नाम से जानते हैं। दूसरा है atoms are indivisible particles, atom neither be created nor be destroyed. एक तरह से कंजर्वेशन ऑफ एटम की बात इन्होंने कर दी। इन्होंने कहा एटम ना हम बना सकते हैं ना हम एटम को डिस्ट्रॉय कर सकते हैं। Okay, atom of same element are same but atom of different element are different. जाहिर सी बात है बेटा, जैसे अपने पास हाइड्रोजन है तो हाइड्रोजन के सारे एटम एक जैसे दिखेंगे, और अगर अपने पास नाइट्रोजन है तो नाइट्रोजन के सारे एटम एक जैसे दिखेंगे, क्योंकि ये दोनों डिफरेंट एलिमेंट हैं तो इनको बनाने वाले एटम भी डिफरेंट डिफरेंट होंगे। हाँ, लेकिन हाइड्रोजन कहीं भी पाया जाएगा, किसी भी सोर्स से पाया जाएगा, उस हाइड्रोजन को बनाने वाले सारे एटम एक जैसे होंगे, सिमिलर एटम्स होंगे।
एटम के पास अपना मास होता है, जाहिर सी बात है बेटा, एटम के पास अपना मास होगा, एटम ही मैटर बनाता है तभी मैटर के पास भी अपना मास होगा, है ना। Atom combines in the ratio of small whole numbers to form compounds. जो भी एटम्स होते हैं वो स्मॉल होल नंबर में आपस में कंबाइन करते हैं कंपाउंड बनाने के लिए। जैसे हाइड्रोजन एंड ऑक्सीजन अगर two is to one ratio में कंबाइन करेंगे तो ये क्या बना लेंगे, एच टू ओ बना लेंगे, ठीक है। और अगला है atom takes part in chemical reaction. Atom chemical reaction में पार्टिसिपेट करते हैं। एक्चुअल में केमिकल रिएक्शन में जो पार्टिसिपेट करते हैं वो एटम ही होते हैं। जैसे मान लो हमने रिएक्शन लिखी H two plus I two gives two H I, तो एक्चुअल में इसमें एच टू में से एक हाइड्रोजन एटम, आई टू का एक हाइड्रोजन, ये आयोडीन, ये H और I आपस में रिएक्शन करके ही HI का फॉर्मेशन करेंगे, ठीक है। The relative number and kind of atoms are constant in a given compound. कोई भी कंपाउंड आपके सामने हो, सपोज that आपके सामने H two S O four given है, तो एच टू एस ओ फोर में किसका क्या रिलेटिव नंबर होगा, हाइड्रोजन सल्फर के रिस्पेक्ट में, सल्फर ऑक्सीजन के रिस्पेक्ट में कितने कितने एटम यूज किए जाएंगे, ये भी फिक्स होता है। और लास्ट है, एक पॉइंट लिखा है law of mass conservation, law of definite proportion and law of multiple proportion are proved by Dalton. Dalton ने जो भी अपनी थियरी दी, इनके जरिए इन्होंने तीन तीन कॉन्सेप्ट को प्रूव कर दिया, सही प्रूव कर दिया, ठीक है। एक कॉन्सेप्ट इसमें अप्लाई नहीं था जो बार बार क्वेश्चन में पूछा जाता है, एवोगैड्रोज लॉ। एवोगैड्रोज लॉ कभी भी इनके समय पे नहीं बताया गया था, वो बहुत बाद में आया था, तो कभी भी उसको इसे जोड़ने की कोशिश नहीं करनी अपन को, ठीक है। उम्मीद करते हैं डाल्टन्स के पोस्टुलेट को आपने समझ लिया होगा। अब एक क्वेश्चन है जो कि हमारा I T J E 2020 का क्वेश्चन है। पूछा जा रहा है कि among the which are the following is not the postulate of Dalton's atomic theory. बहुत रिसेंट क्वेश्चन हो गया है। तो क्वेश्चन क्या है, मतलब, अ, स्टेटमेंट्स क्या है, matter is formed of indivisible atom. बिल्कुल अभी आपने यही पढ़ा, इंडिविजिबल होते हैं, फर्दर डिवाइड नहीं किया जा सकता। Under identical conditions of pressure and temperature gases combines and give gaseous products in simple volume ratio. क्या मैंने सारे पोस्टुलेट में कहीं पर आपको प्रेशर टेम्परेचर की बात करी, क्या कहीं पर कंबाइन होने की बात करी? तो ये स्टेटमेंट तो बिल्कुल कहीं भी नहीं आया। अगला है during chemical reactions atoms remains conserved and only pass through rearrangement. अभी आपने पढ़ा कि atom neither be created nor be destroyed, इसका मतलब वो कंजर्व्ड रहते हैं, केवल एक फॉर्म से दूसरे फॉर्म में कन्वर्ट किए जा सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल आपके पास है N2, आपके पास है थ्री एच टू, आपने उनको कंबाइन करके 2 मोल्स अमोनिया बना लिया, टू एन एच थ्री बना लिया, तो केवल उनका फॉर्म चेंज हुआ है, नंबर वगैरह कुछ चेंज नहीं हुआ है। जितने रिएक्टेंट साइड में एटम थे उतने ही प्रोडक्ट साइड में प्रोडक्ट को बनाते समय भी एटम थे। Some atom have same properties including atomic mass. अभी आपने पढ़ा कि हर एटम के पास अपना खुद का एक एटॉमिक मास होता है, तो ये पॉइंट भी बिल्कुल सही है, ये भी सही है। तो इनकरेक्ट स्टेटमेंट सेकंड हो गया, तो आंसर हमारा क्या हो जाएगा, सेकंड हो जाएगा, ठीक है।
आइए देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following law of chemical combination is not proved by Dalton. अभी हम लोगों ने पढ़ा कि लॉ ऑफ मास कंजर्वेशन बिल्कुल प्रूव किया। कैसे प्रूव किया अभी आपको बताया गया कि एटम के पास अपना मास होता है, atom neither be created nor be destroyed, atom के एक फॉर्म को दूसरे फॉर्म में मॉडिफाई किया जा सकता है, चेंज किया जा सकता है, ट्रांसफॉर्म किया जा सकता है। तो जब हम रिएक्टेंट से प्रोडक्ट बनाते हैं तो चूंकि नंबर ऑफ एटम सेम होते हैं, उनके पास अपना मास होता है, इसलिए वजह से मास भी सेम होगा, तो कंजर्वेशन ऑफ मास को इन्होंने सही से डिफाइन कर लिया। दूसरा है law of definite proportion. Definite proportion मतलब जहां पर जो रेशियो होता है एटम के कंबाइन करने का वो फिक्स होता है, डेफिनेट होता है, तो वो भी इन्होंने प्रूव कर दिया था। लॉ ऑफ मल्टीपल प्रोपोर्शन, जब दो atom suppose that nitrogen and oxygen मिलकर के ढेर सारे अपने अलग-अलग मॉलिक्यूल बना रहे हैं, ठीक है, जैसे एन और ओ मिलकर के एन ओ बनाते हैं, एन टू ओ बनाते हैं, एन टू ओ फोर बनाते हैं, तो उसमें एक एटम और दूसरा जो एटम होता है, तो एक एटम के रिस्पेक्ट में दूसरा एक प्रॉपर रेशियो में जाकर के उससे कंबाइन होता जाता है, ठीक है, या उसके मल्टीपल के रेशियो में कंबाइन होता जाता है। यही है लॉ ऑफ मल्टीपल प्रोपोर्शन। अगला है एवोगैड्रोज लॉ। तो एवोगैड्रोज लॉ के बारे में तो कोई डिस्कशन हुआ नहीं था, इन्होंने कुछ बताया नहीं था, अभी मैंने आपको क्लियर भी बोला, तो ये नहीं होगा, ठीक है। तो कह रहा है कि इसमें कौन सा प्रूव नहीं किया, तो ये दोनों प्रूव तीन किया, तीनों प्रूव किया और चौथा प्रूव नहीं हुआ, तो इस तरह से एवोगैड्रोज लॉ प्रूव नहीं किया गया था, ठीक है।